नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Abhishek है। दोस्तों, आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पे है तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों, आज के दिन मैं बताऊंगा आप लोग अपने पैरेट की केयर ठंड के मौसम में कैसे करें। जैसे कि दोस्तों, अभी ठंड का मौसम शुरू हो गया है तो आप लोग उन्हें ऐसी कौन सी डाइट दें जिससे कि आपका पैरेट बीमार ना हो, और दोस्तों उसकी केयर कंप्लीट कैसे करें जिससे कि आपके पैरेट को कोई भी बीमारी ना हो और वो ठंड के मौसम में भी हेल्दी रहे। दोस्तों, आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो प्लीज़ आप लोग वीडियो पे एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हैं कि हमारा पैरेट ठंड के मौसम में बीमार ना हो तो आप लोग उसके लिए घर पे मिक्स सीड कैसे बनाएं, उसी चीज़ के बारे में बताऊंगा दोस्तों। दोस्तों, पहले तो आप लोगों को चना लेना है। चना दोस्तों आप लोगों को एक कटोरी लेना है। उसके बाद दोस्तों एक कटोरी आप लोगों को बाजरा लेना है। बाजरा आप लोगों को दोस्तों मार्केट में मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को लेना है भुट्टा, जिसे हम लोग कॉर्न कहते हैं, तो उसे भी दोस्तों आप लोगों को एक कटोरी लेना है। उसके जो सीड्स होते हैं वही आप लोगों को एक कटोरी लेना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग उसमें ऐड कर सकते हैं चावल। चावल कच्चा दोस्तों आपको चाहिए एक कटोरी। उसके बाद दोस्तों आप लोग उसमें गेहूं ऐड करिए एक कटोरी। ये सब दोस्तों आपके पैरेट के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है। दोस्तों उसमें आप लोग सनफ्लावर सीड ऐड ऐड कर सकते हैं। और भी दोस्तों आप लोगों को यूट्यूब पे वीडियो मिल जाएगी, लेकिन जो ये सीड्स मैं बता रहा हूँ ये सब अगर आप लोग अपने पैरेट को देते हैं तो आपका पैरेट ठंड के मौसम में भी हेल्दी रहेगा। दोस्तों आप लोगों को इनका एक सीड मिक्स कर लेना है। उसके बाद थोड़ा सा अपने पैरेट को देना है, ऐसे थोड़ा थोड़ा करके आप लोगों को डेली अपने पैरेट को देना है। अब दोस्तों मैं दूसरी चीज़ के बारे में बात करूं कि आप लोगों को नहलाना कब है अपने पैरेट को। दोस्तों ठंड के मौसम में काफ़ी लोग गलती करते हैं कि अपने पैरेट को डेली नहला देते हैं या हफ्ते में तीन दिन दो दिन ऐसे नहला देंगे। ये सब गलत है दोस्तों। आप लोगों को हफ्ते में एक दिन नहलाना है, वो भी उस दिन दोस्तों जिस दिन अच्छी खासी धूप हो। आप लोग अपने पैरेट को नहलाने के बाद धूप में रख दीजिए, जब वो अच्छी तरीके से सूख जाता है उसके बाद आप लोग उसे कहीं पे एडजस्ट करिए। नहीं तो दोस्तों अगर आप लोगों का पैरेट का फैदर भीगा हुआ है तो वो बीमार भी पड़ सकता है। तो इस चीज़ का आप लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान रखना है। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ आप लोगों को अपने पैरेट को रात के समय में उसकी केयर कैसे करनी है। दोस्तों रात के समय में आप लोग जब अपने पैरेट को केज में रखते हैं उसे सोने के लिए, दोस्तों जब वो सोना चाहता है आपका पैरेट, तो वैसे में दोस्तों आप लोग अपने पैरेट के केज को किसी कंबल या चादर की मदद से अच्छी तरीके से कवर कर दीजिए, जिससे कि दोस्तों आप लोगों के पैरेट को रात में ठंड नहीं लगेगी और दोस्तों फिट और फाइन बना रहेगा। ठंडी में दोस्तों आप लोगों को अपने पैरेट को ज़्यादा केज के बाहर नहीं निकालना है, ना ही दोस्तों उसे ज़्यादा छेड़ना है। आप लोग उसे ग्रीन वेजिटेबल दीजिए, मिक्स सीड दीजिए, ये सब दोस्तों आपके पैरेट के लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है।
साथ ही दोस्तों आप लोग का जो पैरेट है उसका जो बाउल है जिसमें आप लोग उसे खाना देते हैं, पानी देते हैं, उसे दोस्तों आप लोगों को दिन में दो बार धुलना पड़ेगा गर्म पानी से दोस्तों, जिससे कि जो उनमें बैक्टीरिया होंगे वो डेड हो जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को उन्हें खाना देना है। और दोस्तों आप लोग अपने पैरेट के केज में पानी ज़रूर रखिएगा। पानी दोस्तों क्लीन होना चाहिए, नहीं तो आपका पैरेट बीमार भी पड़ सकता है। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो वो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.